आज की वीडियो में हम लोग पेपर आट इन एजूकेशन का कम्प्लीट एनलाइसिस देखेंगे क्योंकि आट इन एजूकेशन जो पेपर है वो इंटर्नल पेपर है तो इंटर्नल पेपर में क्या क्या करना है और कैसे हम लोग इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं क्योंकि यह internal paper है, internal paper जो भी होता वो scoring paper होता है इससे पिछली वीडियो में मैंने ठट सेमेस्टर के सभी paper का complete analysis video detail में बनाया है अगर वो वीडियो आप लोगों नहीं देखा है तो जरूर देखें क्योंकि आप लोगों को अच्छा score करने में वो वीडियो बहुत helpful होगा तो मैंने पहले ही बता दिया है कि आट इन एजूकेशन का जो paper है वो internal paper है और 50 marks का paper है इसमें तीन तरह के assignment मिलते हैं पहला assignment कोई story सुनानी है तो story आप खुद decide कर सकते हैं कि जो story आपको अच्छे से याद हो और आपके बोलने का अंदाज अच्छा हो वो story सुना सकते हैं दूसरे assignment में नात, गजल या poetry कुछी भी सुना सकते हैं जो आपको अच्छे से याद हो और आपके बोलने का अंदाज जिसमें अच्छा हो सेम स्टोडी वाली कंडिशन है तीसरे एसाइमेंट में 5-10 इमेज बनाना है जितना अच्छा इमेज होगा उतना अच्छा मार्ग्स आएगा तो आप लोगों को परिशानी होगी कि आट इन एजूकेशन के पेपर में किस तरह का इमेज बनाएगे कि अच्छा मार्ग्स आएगा इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताके आप लोगों को कोई परिशानी न हो मैंने इस वीडियो में 25-30 सेम्पल के लिए तरह तरह के डिजाइन वाली इमेजे दी है अच्छा में किते दोखवाद के वीडियो बनाएगे जाल रा जोरा के प्या जाएगे तरह के लिए बनाएगे अच्छा में में प्याद़ झाल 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 झाल